Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Technical gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा Oppo mobile mein auto correction setting क्या है और इसे कैसे ऑन करते हैं और इसे ऑन करने से क्या होता है। तो इस video में मैं आपको यही बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि Oppo mobile mein auto correction setting जो है वो Oppo mobile का एक बहुत ही बढ़िया फीचर है और इसे कैसे ऑन कर सकते हैं, इससे क्या होता है अब मैं आपको बताता हूं। तो इसे ऑन करने के लिए ओप्पो के मोबाइल में आप Oppo mobile का सेटिंग्स को ओपन करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर करिए और नीचे की ओर करिए और नीचे की ओर करिए और उसके बाद आप यहाँ एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो उसके बाद आप यहाँ कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। और देख सकते हैं अभी यहाँ पर मेरे में करंट कीबोर्ड जो है वो है यहाँ पर जी बोर्ड वाला। तो जो भी करंट कीबोर्ड रहेगा वो आपका यहाँ पर अवेलेबल कीबोर्ड्स में दिखाएगा। तो मेरा करंट कीबोर्ड है जी बोर्ड वाला, तो मैं यहाँ ये जो जी बोर्ड है अवेलेबल कीबोर्ड में लिखा हुआ है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो आपका जो भी करंट कीबोर्ड है आप उसको अवेलेबल कीबोर्ड में जो दिख रहा है वो करंट कीबोर्ड, आप उस पर क्लिक करिए। तो मेरा करंट कीबोर्ड है जी बोर्ड, तो यहाँ अवेलेबल कीबोर्ड में यहाँ भी यहाँ जी बोर्ड दिख रहा है, तो मैं इस जी बोर्ड पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करेंगे तो उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है टेक्स्ट करेक्शन। तो आप यहाँ टेक्स्ट करेक्शन के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर करिए तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाता है ऑटो करेक्शन। तो आप यहाँ पर क्लिक करके ये सेटिंग ऑन कर सकते हैं। जैसे अब मैं ऑटो करेक्शन ऑन कर दिया, तो ऑटो करेक्शन ऑन करने से हो गया क्या कि जब भी आप अपने कीबोर्ड में कुछ भी टाइप करेंगे, अगर जो मान लीजिए कुछ गलत टाइप कर देते हैं तो वो अपने आप ही ऑटोमेटिक वो सही वाला टाइप हो जाएगा। अगर आप स्पेस लिखेंगे तो स्पेस डालेंगे। जैसे अभी मैं लिखता हूँ जेलो, J E double L O, Jello लिखा और देख सकते हैं मैं यहाँ पर स्पेस किया तो अपने आप ही ये हो गया हेलो, मतलब कि ऑटोमेटिक यहाँ पर सही वाला करेक्शन जो है वो टाइप हो गया है। Automatic auto correction setting on है, इसीलिए ऑटोमेटिक सही वाला जो है वो वर्ड टाइप हो गया। उसी तरह अगर जो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टाम, तो देख सकते हैं यहाँ पर टीम ऑटोमेटिक आ गया। अगर जो मैं स्पेस देता हूँ, जैसे यहाँ पर आया हुआ है टीम, अगर जो मैं यहाँ स्पेस दबाता हूँ तो देख सकते हैं ऑटोमेटिक टीम यहाँ पर टाइप हो गया। तो auto correction setting on करने से यही होगा कि कुछ भी अगर जो आप गलत टाइप कर रहे हैं तो अपने आप ही वो सही वाला सजेस्ट होगा। जैसे स्पेस डालेंगे तो वो अपने आप ही सही वाला टाइप हो जाएगा। जैसे मैं रहीम के जगह मैं गलत लिखता हूँ, टहीम लिख देता हूँ, जैसे टहीम टाइप किया और मैं यहाँ पर देख सकते हैं अपने आप ही सजेस्ट हो रहा है सही वाला वर्ड। और जैसे मैं स्पेस टाइप करूँगा, जैसे ये इंग्लिश जो लिखा हुआ है यहाँ पर स्पेस में टाइप किया तो अपने आप ही देख सकते हैं अपने आप ही करेक्शन यहाँ हो गया सही, रहीम यहाँ पर लिखा गया। तो auto correction setting on करने से यही फ़ायदा होता है कि गलत भी आप अपने कीबोर्ड में कुछ टाइप करेंगे तो वो सही वाला अपने आप ही सजेस्ट होगा और जैसे स्पेस दाबेंगे तो सही वाला टाइप हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इस सेटिंग का यूज कर सकते हैं।